आज का वीडियो पूरा ध्यान से देखिएगा मेरे भक्तों, मैं गारंटी देता हूं अगर इस वीडियो को पूरा ध्यान से देख लीजिएगा तो दुनिया का कोई भी लड़की हो, कोई भी स्त्री हो, आप उसको पल भर में अपने प्यार में हमेशा के लिए पागल कर सकते हैं सिर्फ स्त्री के बाल से। मेरे भक्तों, यह बहुत ही खतरनाक शक्तिशाली stri vashikaran totka है, इसका गलत प्रयोग नहीं कीजिएगा, मैं आप लोग से विनती करता हूं। मेरे भक्तों, मैंने इस टोटका से लगभग कम से कम 35 से 40 हज़ार लोगों का vashikaran किया है। सबका vashikaran 1 से 2 दिन के भीतर में हो गया है। मेरे भक्तों, मैं आप लोगों से विनती करता हूं कि इसका गलत प्रयोग नहीं कीजिएगा। इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। मैं आज आपको बताऊंगा कि स्त्री के बाल से कैसे आप उसको पल भर में अपने प्यार में पागल कर सकते हैं। वह स्त्री खुद बेचैन हो जाएगी आपके लिए, खुद चलकर आपके पास आएगी, आपके बिना एक पल भी नहीं रह पाएगी, हर पल पल आपको याद करेगी। मेरे भक्तों, मैं हमेशा से आप लोगों को बताता आ रहा हूं कि आप vashikaran के लिए किसी को भी एक रुपया ना दे। आपसे रुपया ठगने वाले बहुत सारे लोग हैं, लेकिन आपको किसी को भी एक रुपया नहीं देना है। मेरे इस वीडियो के या अन्य वीडियो के नीचे बहुत सारे अपना नंबर देते हैं कि मेरे पास कॉल करो, मेरे पास कॉल करो, यहाँ पे कॉल करो, मैं आपका vashikaran करवा दूंगा, कर दूंगा, लेकिन वो लोग आपसे रुपया ठगेगा। मेरे भक्तों, आपको एक रुपया भी किसी को vashikaran के लिए नहीं देना है, ठीक है। इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, मैं बताऊंगा कि कैसे स्त्री के बाल से पल भर में अपने प्यार में उसको पागल कर सकते हैं। उसके पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। मेरे भक्तों, सबसे पहले आप जिस स्त्री का vashikaran करना चाहते हैं उसके बाल में से थोड़ी सी मात्रा आपको चाहिए, ठीक है। आप उसको काट के लाइए, या जब वो कंघी करके बाल को बीग देती है, फेंक देती है, तो आप उसके बाल को लाइए। मैं गारंटी देता हूँ मेरे भक्तों, अगर ऐसे कर देते हैं तो स्त्री पल भर में आपके प्यार में पागल हो जाएगी, वो आपसे मिलने के लिए बेचैन हो जाएगी। आप उसको शादी के लिए सिर्फ एक बार बोलिए, वो खुद राजी हो जाएगी। मेरे भक्तों, करना क्या है, बाल को लाना है, एक सादे कागज़ पे रख लेना है, बाएं हथेली में इस पे सिंदूर रखना है, ठीक है। सिंदूर रखना है थोड़ी सी मात्रा में, और क्या करना है, सिंदूर को चुटकी में उठाना है इस प्रकार से। क्या करना है, उसके बाद में लड़की का नाम लेना है 7 बार, और इसके बाद में क्या करना है, इस बाल पे क्या करना है, इस सिंदूर को गिरा देना है। उसके बाद में आपको करना क्या है, इसको अपने सर से 7 बार उल्टा घुमा ले। 7 बार उल्टा घुमाने के बाद में क्या करे, इसको जला दे, इस बाल को जला दे। जलाने के बाद में इसका जो राख बनेगा इस बाल का, उसको क्या करे कि छोटी सी कागज़ में रख करके, सादे कागज़ में इसको रख करके राख को क्या करे, आप जहाँ पे सोते हैं तकिए के नीचे इसको रख लीजिए।
जैसे ही रख लीजिएगा, मैं गारंटी देता हूँ मेरे भक्तों कि वो स्त्री आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, मदहोश हो जाएगी, हर पल पल आपको याद करेगी, आपके बिना एक पल भी नहीं रह पाएगी मेरे भक्तों। मेरे पास बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं, कॉल करते हैं, गुरुजी मेरा काम हो गया। बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि गुरुजी मैं आपके मंत्र से किसी को वश में कर लिया हूँ, लेकिन वो ज़्यादा हो गया है, ज़्यादा असर हो गया है, मैं उसे पीछा छुड़ाना चाहता हूँ, प्लीज़ उपाय बताइए। तो ऐसा ऐसा भी मेरे पास केसेस आते रहते हैं, ठीक है। और देखिए मैं बताता हूँ कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो vashikaran करते हैं लेकिन उनसे नहीं हो पाता है। तो मैं उनको यह कहूँगा कि वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए, समझे तब कीजिए। अगर समझने के बाद भी अगर आपसे नहीं हो रहा है तो आपकी कुंडली में कहीं ना कहीं दोष होगी। आप हमसे जुड़े रहिए, हम डेली सौ लोगों का vashikaran करते हैं फ्री में। आप नीचे कमेंट करते रहिए अपना नाम, लड़की का नाम, आपका भी जिस दिन नंबर आ जाएगा उस दिन हम आपका भी ज़रूर मदद करेंगे। धन्यवाद।